राजस्थान के बहुचर्चित भरतपुर के राजा मानसिंह समेत तीन लोगों की हत्या के मामले में आज फैसला आ सकता है। इसको लेकर मथुरा पुलिस प्रशासन द्वारा सुरक्षा के दृष्टिगत पूरी तैयारी कर ली गई है और एक सौ चौबीस पुलिस फोर्स लगाकर पूरे कोर्ट परिसर को सुरक्षा के घेरे में घेर लिया गया है। यहां आपको बता दें कि राजस्थान के बहुचर्चित राजा मानसिंह की हत्या के मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर पैंतीस साल पुराने इस मुकदमे की सुनवाई मथुरा जिला जज की अदालत में हो रही है। इसमें चौदह पुलिसकर्मी ट्रायल पर हैं और इस मुकदमे में आज फैसला आ सकता है, जिसको लेकर सुरक्षा व्यवस्था चार्ट ओपन कर ली गई है। फैसले से पहले न्यायालय की सुरक्षा को लेकर एस पी सिटी द्वारा न्यायालय परिसर के आसपास सुरक्षा बढ़ा दी गई है। वहीं न्यायालय के आसपास डेढ़ सेक्शन पी एस सी तथा पुलिस बल की तैनाती की गई है। एस पी सिटी द्वारा आज आने वाले फैसले को लेकर बताया कि न्यायालय को पूरी तरह से सुरक्षित कर लिया गया है, पुलिस और पी एस सी की तैनाती कर दी गई है। वहीं सुरक्षा के लिए आज से आने वाले हर व्यक्ति पर पैनी नजर रखी जाएगी। मथुरा से संवाददाता जाहिद सैयद की रिपोर्ट।
सर इस तरफ भी।
हाँ जी सर, बताएं सुरक्षा व्यवस्था को लेकर के क्या तैयारी की गई है?
पूरे कोर्ट परिसर में लगभग दो सौ पुलिस के constable, head constable, sub inspector, inspector और दो डिप्टी एस पी, चार थाना प्रभारी यहाँ पर तैनात किए गए हैं। इसके अतिरिक्त बाहर से ट्रैफिक पुलिस की अलग से व्यवस्थाएं हैं। स्वाट की हमारी जो टीम है वो अलग से यहाँ पर मौजूद है। क्यू आर टी की दो टीमें लगाई गई हैं। इस प्रकार से पूरे परिसर व उसके आसपास की सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद रखी गई है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।